जय हिंद साथियों, नमस्कार, वंदे मातरम। स्वागत करता हूं आप सभी नौजवान साथियों का, मेरे सभी भावी कांस्टेबल साथियों का Study Exam Academy में। सभी साथी क्लास में एक बार लाइव जुड़ जाएं। दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर आप सभी दोस्तों के बीच में एक बार पुनः लाइव आया हूं। साथियों, आपको बता दूं कि आपकी जो कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की जो Answer key है वो आज जारी होने वाली है अभी, और किस समय जारी होगी, कैसे आपको Answer key देखना है और अपने नंबर आपको चेक करना है कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, कहाँ पूरी जानकारी आपको मैं देने वाला हूं। और आपका रिजल्ट है वो कब जारी हो रहा है, फिजिकल आपका कब होगा, इसको लेकर आपके जितने भी डाउट है सभी नौजवान एक बार लाइव जुड़ जाएं, सभी का स्वागत रहेगा। तो साथियों, आपने एक न्यूज़ पढ़ा भी, न्यूज़पेपर में न्यूज़ भी पढ़ी होगी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आपका जो पेपर हुआ था कांस्टेबल भर्ती परीक्षा, इंटरनेट सेवा बंद के कारण पौन घंटे देरी से शुरू हुआ पेपर। जो आपका 2 जुलाई को पेपर था वो सभी का लेट स्टार्ट हुआ था। हाँ, पेपर लेट शुरू हुआ। बहुत सारे विद्यार्थी बोल रहे थे कि सर घपला हो गया, घोटाला हो गया, पेपर लेट दिया गया। तो दोस्तों बता दूं, कोई यहाँ पर फर्जीवाड़ा नहीं हुआ है। पेपर का लेवल बहुत ही अच्छा था, सरल इजी पेपर था और अच्छे नंबर भी आ रहे हैं स्टूडेंट के, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। कोई यहाँ पर धांधली और नकलबाजी नहीं हुई है। कुछ लोग आपको गुमराह कर रहे हैं, भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं। पूरे राजस्थान में पेपर लेट दिया गया है इंटरनेट सेवा खराब होने की वजह से, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। अब देखो, आपकी Answer key कब जारी होगी, सबसे बड़ा डाउट यही है। तो बता दूं साथियों, 4 जुलाई से Answer key अपलोड कर दी जाएगी ताकि छात्र अपनी आपत्ति दर्ज करवा सके। तो आज, आज आपका, आपकी जो Answer key है वो जारी कर दी जाएगी। कितनी बजे? अभी 11 या 12 बजे या तो आपकी Answer key आ जाएगी या फिर शाम को 4 बजे तक आपकी Answer key आ जाएगी। Answer key कैसे आपको चेक करना है, सबसे पहले Answer key कहां पर देखना है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। Answer key आपको देखना है राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। गूगल पर जाकर भी आप देख सकते हैं राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। इस प्रकार से Answer key आप देख सकते हैं। जो आपको कैंडिडेट कॉपी दी गई थी, आपने जब एग्जाम दिया तो आपको एक कैंडिडेट कॉपी आपको खुद को दी गई थी, उसके अंदर आपको मिलान करना है। जैसे Answer key के अंदर पहले के अंदर डी आ गया, दूसरे के अंदर मान लो सी आ गया, तो आपको चेक करना है आपकी उस कैंडिडेट कॉपी में कि आपने एक नंबर में कौन सा आंसर दिया है, दो नंबर में कौन सा आंसर दिया है, प्रश्न संख्या 2 में। इस प्रकार से आपको मिलान करना है। तो बिल्कुल आसान तरीका है, कोई यहाँ पर घबराने वाली बात नहीं है। पहले आपको सीरियल देखने लेना कि आपकी जो Answer key है वो कौन सी है। आपकी जो पेपर था वो उसमें ए सीरीज दी, बी थी, सी थी या डी थी। इस प्रकार से अलग अलग जो सीरीज आती है वो आपको देखना है। तो गुरुजी हम कहाँ से Answer key देखें? तो Answer key देखने के लिए मैंने एक आपको बता दूं, Answer key आपको कहां से देखना है? एक Telegram group बना हुआ है स्टूडेंट के लिए, स्पेशल RAJASTHAN POLICE के लिए एक Telegram group है। उस Telegram group का नाम क्या है? Study exam academy. क्या नाम है? Study exam academy के नाम से टेलीग्राम पर ग्रुप बना हुआ है, ध्यान रख लेना। ये नाम आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च करोगे तो आपको ये ग्रुप मिल जाएगा। इसमें कितने बच्चे जुड़े हुए हैं? छब्बीस हजार। छब्बीस हजार RAJASTHAN POLICE के स्टूडेंट इस Telegram group में जुड़े हुए हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये Telegram group मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि इसके अंदर जैसे ही आपकी Answer key जारी होगी अभी, तो मैं हमारी टीम इस Telegram group में पूरी की पूरी Answer key डाल देगी। यानी कि आपको पूरी की पूरी जितनी भी Answer key आएगी सभी Answer key इस Telegram group में आपको मिल जाएगी। तो आप इस Telegram group को जरूर ज्वाइन करें। अब यहां पर आपको कैसे मिलान करना है, क्या करना है, मिलान करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि भाई आपके कितने परसेंट राइट हो रहे हैं, कितने रॉन्ग हो रहे हैं, यानी आपके कुल नंबर कितने आ रहे हैं। उसके बाद में मान लो टोटल आपको काउंट करना है, इसके अंदर एक बटा चार आपकी माइनस मार्किंग होगी, यानी कि आपके एक परसेंट गलत होने पर एक बटा चार आपका काट लिया जाएगा एक्स्ट्रा में। इसके बाद यहां से आपको माइनस कर देना है कि कितने आपके परसेंट राइट हुए हैं, कितने आपके परसेंट रॉन्ग हुए हैं, कितने परसेंट सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं। हाँ, ये सारा आपको काउंट करना है। उसके बाद में 150 नंबर का पेपर था, 150 में से आपका स्कोर कितना हो रहा है। यदि आपका स्कोर कट पिट कर पूरा माइनस मार्किंग करके यदि 100 के लगभग आपका स्कोर हो रहा है तो इसका मतलब अच्छे ढंग अच्छे लेवल में हो आप, फिजिकल तक हो। यदि 100 से भी ऊपर 110, 120 यदि आप पहुंच रहे हो तो आप निश्चित रहें, दौड़ की तैयारी करें। किसकी तैयारी करें? दौड़ की तैयारी करें। कितनी दौड़ होगी? 5 किलोमीटर। 5 किलोमीटर दौड़ की अभी शुरू कर दें। क्यों करें गुरुजी? इसका रिजल्ट कब जारी होगा? इसका रिजल्ट अगस्त के पहले सप्ताह में जारी होगा। मैंने पिछली बार भी बताया था, अगस्त के पहले सप्ताह में आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। तो आप सभी अभी से तैयारी में लग जाएं। हाँ, फिजिकल कब होगा, दौड़ कब होगी? दौड़ आपकी सितंबर महीने में मान के चलो, एक महीने का बाद में आपको दौड़ का टाइम दिया जाएगा। रिजल्ट आने के एक महीने के बाद आपका क्या हो जाएगा, फिजिकल दौड़ हो जाएगी। तो 5 किलोमीटर आप दौड़ की तैयारी करें। बाकी और कुछ ज्यादा है नहीं, हाइट वगैरह आपकी पूरी होनी चाहिए, वेट वगैरह जैसे लड़कियों की मांगते हैं 48 किलो वजन होना चाहिए, साढ़े सैंतालीस अड़तालीस किलो। तो 5 किलोमीटर आप दौड़ की तैयारी करें। बॉयज को, बॉयज को आपको पता है कि 25 मिनट का टाइम इसमें दिया जाता है। गर्ल्स को, गर्ल्स को इसके अंदर कितना टाइम दिया जाता है? 35 मिनट का टाइम दिया जाता है। तो आपके पास समय है, आप समय रहते हुए तैयारी करें, ठीक है। हाँ बिल्कुल, जितने भी साथी लाइव जुड़े हैं भाई सभी का स्वागत रहेगा। तो ये बड़ी अपडेट थी एक Answer key को, Answer key को लेकर बहुत सारे विद्यार्थियों का यहाँ पर डाउट था और कुछ विद्यार्थी ऐसा सोच रहे हैं कि हम कैसे मिलान करें, क्या करें, तो मैंने आपको तरीका बता दिया। और, और यदि आंसर के आने के बाद मैं आपको और बता दूंगा कि भाई आपको मिलान कैसे करना है, माइनस मार्किंग कितनी है, तो एक बटा चार है, एक बटा चार आपकी माइनस मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग, यानी आपका एक प्रश्न गलत होने पर प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है, एक बटा चार नंबर आपके कट हो जाएंगे। तो इसलिए आप विशेष तौर से ध्यान रखें, पूरा आप Answer key अच्छे ढंग से मिलाएं, जो आपको कैंडिडेट कॉपी दी गई थी उससे आपको मिलान करना है। प्रश्न का आपको पता नहीं चलेगा। बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं कमेंट करके कि गुरुजी हमारे पास प्रश्न ही नहीं है, वहां पर पेपर जमा कर लिया, तो प्रश्न का आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन यहां से आपको मिलान कर लेना Answer key जो आपकी कैंडिडेट कॉपी है उससे, ताकि आपको पता चल जाए कि भाई आपके कितने परसेंट राइट हो रहे हैं, कितने रॉन्ग हो रहे हैं। अपने आप आपको पता चल जाएगा जब आप, जब आपके सामने Answer key आएगी। इस प्रकार से मैंने आपको तरीका बता दिया अच्छे ढंग से। बाकी मैंने ये भी बता दिया कि आपको रिजल्ट आपका कब तक आएगा, अगस्त में आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा, इसके एक महीने बाद आपकी दौड़ हो जाएगी। तो आप दौड़ की तैयारी करें यदि आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं, क्योंकि आपने पेपर तो पास कर लिया है, बहुत बहुत बधाई। जिसके भी सौ से ऊपर नंबर आ रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई। बाकी सभी का अलग अलग रहेगी कट ऑफ, हर जिले की कट ऑफ आपकी अलग अलग रहेगी, कोई घबराने की आपको आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्योंकि कुछ पेपर का लेवल बहुत ही हार्ड था, तेरह तारीख वाला पंद्रह तारीख का जो पेपर था ना, उन विद्यार्थियों का पेपर का लेवल बहुत ही हार्ड था। अस्सी नंबर नब्बे नंबर भी आ रहे हैं इन इन विद्यार्थियों के, तो भी बहुत अच्छे हैं। अभी दो जुलाई को जो पेपर हुआ है या जो सोलह तारीख को जिनका पेपर हुआ था, उनका पेपर बहुत ही अच्छा हुआ था, उनका एक सौ दस के नंबर, एक सौ दस से एक सौ बीस के बीच में नंबर आ रहे हैं, तो उनके शानदार नंबर आ रहे हैं। तो ये आपकी Answer key आ जाएगी अभी, तो आपका यहाँ पर पता चल जाएगा अच्छे ढंग से। बाकी कोई आपका डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, हमारे जो नीचे व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं, नीचे जो लाइन चल रही है व्हाट्सएप नंबर हमारे, यहाँ पर भी आप पूछ सकते हैं। Telegram group में जुड़ जाना, Answer key आते ही सबसे पहले अभी डाल दी जाएगी। बिल्कुल आज ही आपकी Answer key जारी हो रही है, आज ही बिल्कुल Answer key आ रही है, बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं, हाँ बिल्कुल आज ही आपकी Answer key जारी कर दी जाएगी। तो जितने भी साथी तैयारी कर रहे हैं और जिनके भी अच्छे नंबर आ रहे हैं उन सभी को बेस्ट ऑफ लक। और अगली भर्ती में, अगली वैकेंसी में आपके सीईटी लागू हो रही है। क्या लागू हो रही है? सीईटी। अब डायरेक्ट आपको कांस्टेबल का पेपर नहीं देना, कांस्टेबल का पेपर देने से पहले आपको समान पात्रता परीक्षा पास करनी होगी। इस परीक्षा को उत्तीर्ण करने के बाद, इसमें आपको अच्छे नंबर आने के बाद टॉपर, टॉपर एक लाख ज्यादा से ज्यादा मान के बताऊं तो एक लाख विद्यार्थी ही कांस्टेबल का पेपर दे पाएंगे। तो अतः मैं सभी विद्यार्थियों से यही कहूंगा कि यही वैकेंसी है जिसमें आपको शानदार मौका है, आपका कांस्टेबल और वर्दी पाने का जो सपना है वो पूरा हो सकता है। धन्यवाद साथियों, आज की क्लास में इतना ही। Answer key आते आपको Telegram group में अपडेट दे दी जाएगी। धन्यवाद, जय हिंद।